आलोक जी, ये बताइए कि जो जो राजीव जी भी बात उठा रहे हैं और जफर इस्लाम कह रहे हैं कि अगर आज की तारीख वो है जो 1975 के बाद 50 साल का एक दायरा दिखाती है, तो तारीख के हिसाब से तो तिथि हो गई, वो दिन हो गया। अब अगर इसमें एक निंदा प्रस्ताव आता है जिसमें कंडेम किया जाता है इमरजेंसी को इंपोज करने को लेकर, तो आपको उस निंदा प्रस्ताव पर आपत्ति है? कांग्रेस पार्टी की आपत्ति सबसे बढ़कर किस चीज पर रही है?
देखिए, निंदा
मतलब निंदा तो आप लोग भी करते हैं ना कि ऐसा नहीं होना चाहिए था।
कि निंदा प्रस्ताव पर देखिए, मैं समझता हूं निंदा करें कुछ भी करें, जब 1980 में ही इमरजेंसी का जो दौर था, जनता ने उससे बड़ा जो भी उससे बुरा दौर था 77 से 80 का, वो देखा। क्या आज तक कभी मीडिया ने ये चर्चा की कि 1977 से और 80 तक कितने मीडिया कर्मी जेल में गए उस सरकार में और कितने कांग्रेसी जेल में गए? शायद मीडिया नहीं कर पाएगा। मैं कहूंगा कि निंदा प्रस्ताव आप खूब करें। जिस देश के प्रधानमंत्री ने पाकिस्तान के दो टुकड़े किए हों और जिसकी भूरी भूरी प्रशंसा तमाम मौकों पर अटल बिहारी वाजपेयी जी जैसे लोगों ने की हो, आज संसद के पहले दिन ही उन प्रधानमंत्री का नाम लेकर अगर आप निंदा करते हैं तो ऐसे स्पीकर के ऊपर प्रश्न चिन्ह खड़े होंगे। हमें निंदा करने नहीं करने से बहुत फर्क नहीं पड़ रहा है। उसका कारण है कि 1980 में जनता ने वापस पुनः हमें चुना, हमारे से जो गलती रही उसका खेद व्यक्त हुआ। लेकिन क्या मणिपुर के लिए मोदी जी खेद व्यक्त करेंगे कभी जीवन में? क्या हिंदुस्तान का मीडिया कभी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करा के और मोदी जी से खेद व्यक्त करवा पाएगा? ये डिक्लेयर्ड जो इमरजेंसी से भी जो बुरा हाल है, क्या उससे कभी देश वापस आ पाएगा? क्या नीट की परीक्षा में जो लाखों बच्चे सड़कों पर हैं उसके लिए बीजेपी कभी माफी मांगेगी? मैं समझता हूं कि आज भी पहले दिन ही पहले प्रोटर्म स्पीकर के ऊपर राजनीति हुई। क्यों डरते हैं इतने लोग? जो प्रोटर्म स्पीकर दो दिन तीन दिन तक जब तक शपथ है तब तक होने थे, उसमें भी राजनीति, उसमें भी परंपरा को तोड़ा। पिछले पांच साल बिना डिप्टी स्पीकर के आपने चला दिए, तब तो कहीं संविधान का हनन नहीं हुआ। मैं समझता हूं कि आज जिस तरह से स्पीकर के ऊपर कॉन्सेंसस बनना चाहिए था, नहीं बना। किस तरह से डिप्टी स्पीकर का पता ही नहीं है कि डिप्टी स्पीकर कब बनेगा नहीं बनेगा, क्या विपक्ष को मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा। पांच साल तक डिप्टी स्पीकर नहीं रहा, लेकिन सरकार से हमने कभी किसी व्यक्ति ने नहीं कहा, बताया कि क्यों नहीं रहा। अरे भाई, पूर्ण प्रचंड बहुमत की सरकार थी, केवल एक राग लेकर उसको अलाप देना, और वो भी इस पहले दिन संविधान जिस समय पर तमाम चीजें हम डिस्कस करके पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। अभी मेरे भाई राजीव रंजन जी कह रहे थे कि संविधान के प्रति क्यों लेकर चले गए, लगता है जेडीयू पर बीजेपी का और आरएसएस का कुछ ज्यादा ही असर हो गया है। क्या संविधान के प्रति को ले जाना भी गलत है?
एक देश के प्रधानमंत्री वहां पर संविधान पर माथा टेकें, मैं नौटंकी शब्द इस्तेमाल नहीं करूंगा, और 10 साल तक संविधान का पूरी तरह से उसको कुचल दें, उसके बाद वो तो ठीक है, लेकिन विपक्षी अगर संविधान की कॉपी ले जाएं तो वो गलत है। ये कहां से सोच आ रही है? आज पूरी तरह से देश ये चाहता है कि पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ें। पिछले 10 दिन की जो घटनाएं हैं सरकार बनने के बाद की, वो देखिए आप, कहीं पर आग लगी, उसका कोई एक व्यक्ति जेल में नहीं जाता है। गुजरात के अंदर इतने बच्चे मर गए, वो गेमिंग जोन में किसी ने आवाज नहीं उठाई, सब गायब हो गए। मोरबी कांड में सब लोग बरी हो गए। आज पूरी तरह से नकारात्मकता का माहौल है। इस नकारात्मकता से पॉजिटिव लाने में सबसे पहला काम यह होना चाहिए कि युवाओं के अग्निवीर को समाप्त हो, नीट एग्जाम को समाप्त किया जाए, लेकिन उस पर चर्चा नहीं करेंगे। 50 साल पहले इमरजेंसी में क्या हुआ था उस पर चर्चा करेंगे। अरे जो आरएसएस के पिट्ठू आप लोगों ने तमाम जगह पर एग्जामिनेशन बॉडीज में बैठा दिए हैं और वो पूरे भविष्य को, युवाओं को खत्म कर रहे हैं, उस पर चर्चा नहीं चाहते हैं आप लोग।
जफर इस्लाम जी, क्या क्या कांग्रेस कांग्रेस पार्टी जो कह रही है, आपके सभी विरोधी जो कह रहे हैं कि सरकार दरअसल कंसेंसस चाहती ही नहीं है, क्या BJP के रुख को
नीट का एग्जाम खत्म नहीं होगा क्योंकि उसने, उस व्यक्ति ने, उस व्यक्ति ने आरएसएस और BJP के लोगों को भर्ती करवाया है, दो नंबर से भर्ती करवाया है।
देखिए इस बार श्वेता जी,
देखकर ऐसा लग सकता है? प्रोटेम स्पीकर को लेकर हंगामा हुआ, लेकिन BJP ने वही किया जो वो चाहते थे। स्पीकर को लेकर सारा, डेप्यूटी स्पीकर को लेकर अभी तक सुगबुगाहट नहीं है, आहट नहीं है कि क्या आगे आने वाले दिनों में हो सकता है।
देखिए श्वेता जी, जहां तक स्पीकर का सवाल है तो स्पीकर जो है वो बिल्कुल सबकी सहमति से ओम बिरला जी को बनना चाहिए। कोई स्कोप भी नहीं था उनके पास, कोई हेडरूम नहीं ऐसा है जहां पर वो इस तरह की फ्रिक्शन क्रिएट करके उनको कामयाबी मिलती। लेकिन फिर भी उन्होंने इस बात को नहीं माना, कंसेंसस को ठुकरा दिया और ये जानते हुए कि उन्हें जब सदन के पटल पे जब अगर वोटिंग होगी तो वो पूरे तौर से ध्वस्त हो जाएंगे। उसके बावजूद, बल्कि मैं ये कहना चाहता हूं कि जितने लोग उनके साथ जो खड़े दिखते थे वो भी खड़े नहीं दिखेंगे। उसके बावजूद इन्होंने बस एक मुद्दा बना के रखा। शायद अगर ये डिप्टी स्पीकर की बात करते, जब डिप्टी स्पीकर की बात का उसका चयन का समय आता तो उस वक्त उस पर चर्चा करते, हो सकता था कोई सहमति बनती। लेकिन जब अपने गरीबा में झांक के देखिए, आप कर्नाटक की सरकार को देख लीजिए, स्पीकर और डेप्यूटी स्पीकर दोनों एक ही पार्टी के, केरला में उठा के देख लीजिए, वेस्ट बंगाल में उठा के देख लीजिए, कई ऐसी सरकारें हैं जहां पर से वहां पर डेप्यूटी स्पीकर और स्पीकर दोनों एक ही पार्टी के हैं। तो यहाँ क्यों हंगामा? और अगर हंगामा इस वक्त तो करने की जरूरत नहीं थी, जब आपको डेप्यूटी स्पीकर की बात आती उस वक्त उस पर चर्चा कर लेते। लेकिन इन्होंने बार बार ऐसा कहा है कि चूंकि इनकी कुछ सीटें सीटें ज्यादा आ गई है तो हम इस बार पार्लियामेंट को नहीं चलने देंगे। ये बार बार इंडिकेशन है, एक कंस्ट्रक्टिव पॉलिटिक्स नहीं करेंगे, डिस्ट्रक्टिव डिस्ट्रक्टिव पॉलिटिक्स को फॉलो करेंगे। जो एक रिस्पॉन्सिबल अपोजिशन का जो रोल होना चाहिए वो रिस्पॉन्सिबल अपोजिशन का रोल नहीं करेंगे, बल्कि हम जो समाज के लिए बेहतरी के लिए, समाज के अच्छे के लिए हम जो लेजिस्लेशन लेके आना चाहते हैं, उस लेजिस्लेशन को बनने में हम कठिनाई पैदा करेंगे, वेल में जाके डिसरप्ट करेंगे पार्लियामेंट को और पार्लियामेंट नहीं चलने देंगे। पिछले बार इन्होंने दिखाया था और अब बार बार कह रहे हैं कि जब हमने पिछले बार कम संख्या होने के बावजूद भी किया था तो इस बार और ज्यादा करेंगे। यही तो भाषा वो बोल रहे हैं। हम उनसे चाहते हैं कि अगर आप पार्लियामेंट को, आप चाहते हैं कि कंसेंसस हर चीज में रहे तो पार्लियामेंट होना चाहिए, पार्लियामेंट फंक्शन करना चाहिए और मुद्दे ऐसे उठाइए जो बीएससी में डिस्कस हो गए, जो एडवाइजरी कमेटी में जो है बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में जो डिस्कस हो गया वही मुद्दे को जाके पटल पे जाके डिस्कशन करना चाहिए।
श्वेता जी एक छोटा सा उत्तर
लेकिन होता क्या है श्वेता जी कि जब ये बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में इनके रिप्रेजेंटेटिव आते हैं तो ये सब कुछ सहमति वहां पर हो जाती है, there is a meeting of minds. But जब इनको जाते हैं पटल पे तो फिर से वही जो नेगेटिव नकारात्मक जो उनका रुख होता है वो दिखने को मिलता है। और मैं आज आपको एक बात बोलता हूं श्वेता जी, देखिए मैं आपकी तारीफ कर रहा हूं, जिस तरह से आज आप, आप यहां पर जो पूरा डिबेट करा रही हैं, आपको भी देखिए ऐसा लग रहा है आपने सबको मौका दिया तो अच्छा डिबेट हो रहा है, सबको अपनी अपनी बातें करने का मौका मिलेगा।
वही तो कह रहे हैं कि उनको म्यूट कर दिया जाता था कि उनकी उनकी आवाज को सुना सुना जाए, कह रहे हैं।
लेकिन जब डिसरप्ट करते तो सबको नहीं किया जाता था। ये डिस नहीं नहीं ऐसा नहीं है, उनकी आवाज पूरी सुनी जाती है, लेकिन वो आवाज सुन वो आवाज कहां सुनाना चाहते हैं? पटल पे नहीं, सदन के पटल पे नहीं, बल्कि टीवी जो चलता है उस पे वो कहीं ना कहीं विरोध अपना जताना चाहते हैं और विरोध दिखाना चाहते हैं देश की जनता को कि हम विरोध कर रहे हैं।
श्वेता जी,
यहां ये क्या सही है? मैं तो ये पूछना चाहता हूं, आप अपने जो डिस्कशन किया बीएससी में आप लेकर आइए, मुद्दों को लेकर आइए, बीएससी में जो डिस्कस हुआ वहां एक बार सहमति बनी, उस सहमति के बेसिस पर आपको टाइम अलॉट होता है और टाइम अलॉट होने के बाद उस पर जो है आप चर्चा करते हैं। लेकिन ऐसा ही ना डिलिबरेट करना चाहते हैं, ना डिबेट करना चाहते हैं, डिस्टर्ब डिस्ट्रप्शन करना चाहते हैं और यही उनका अप्रोच रहा है।
ठीक है। मलविंदर सिंह कंग जी, क्या विपक्ष केवल ऑप्टिक्स के लिए ये विरोध प्रदर्शन करता है, केवल इसी के लिए ये चीजें हो रही हैं? क्या विपक्ष की तरफ से एक डिसरप्टिव कोशिश रहती है कि हम काम ही नहीं होने देंगे? जो आरोप लगाए जा रहे हैं पहले भी लगाए गए और अब चाहे आप ये कहिए कि संख्या बल ज्यादा है, लेकिन उसके बावजूद अगर यही चीज है, क्या यही नजर आता है संसद में? क्योंकि आम आदमी जब देखता है तो उसे क्या लग रहा है कि हम तो इंतजार कर रहे थे इस मुद्दे पर बात होगी, लेकिन जिन चीजों पर बात हुई और विरोध प्रदर्शन हुआ वो मुद्दे तो बिल्कुल अलग रहे।
देखिए श्वेता, हेल्दी डेमोक्रेसी में, एक लोकतांत्रिक प्रणाली में अपोजिशन का सबसे अहम रोल है और मुझे लगता है उनको मौके भी ज्यादा मिलने चाहिए। अगर हमने देश को आगे बढ़ाना है और अब ये दायित्व बनता है, जो जिम्मेवारी बनती है, जो हमारे कस्टोडियन हैं हाउस के ऑनरेबल स्पीकर साहब, उनकी जिम्मेवारी है कि कम से कम अपोजिशन को पूरा मौका मिले और कंस्ट्रक्टिव इश्यूज पे ही डिबेट हो। सारा कुछ अच्छा होने के बावजूद अगर आप आखिर में फिर पीछे की तरफ मुड़ेंगे, 1975 में बुरा हालात हुए, आज भी बहुत अच्छे हालात नहीं है, क्या हमने आगे नहीं बढ़ना, क्या हम इस यहीं पे खड़े रहेंगे? देश के सामने बहुत सारी चुनौतियां हैं जिनका जिक्र कभी हमारे प्रधानमंत्री जी भी करते हैं, अपोजिशन के लीडर भी करते हैं, सभी लोग कर रहे हैं। आज उस चुनौतियों से लड़ने का समय है। महंगाई, बेरोजगारी बढ़ रही है, अग्निवीर का जिक्र हमारे Congress के दोस्त मित्रों ने किया है, तो हम तो चाहते हैं आज कंस्ट्रक्टिव डिस्कशन जो हाउस में हो और एक अ, मजबूत अपोजिशन है, तो मुझे लगता है ये देश की लोकतांत्रिक प्रणाली के लिए अच्छे साइन है, बशर्ते कि जो कस्टोडियन है हाउस के उनको पूरा मौका दे।
राजीव रंजन जी, हालांकि आप पर आलोक जी ने आरोप भी लगा दिया कि जेडीयू पूरी तरीके से रंग में रंग चुकी है BJP के, लेकिन उससे परे क्या इस समय आप ये उम्मीद देख रहे हैं? क्योंकि अब देखिए इसके बाद अब जब ये सत्र खत्म होगा, अभी तो राष्ट्रपति का अभिभाषण होना है, उनके उन, वो उस पर जब चर्चा पूरी होगी, प्रधानमंत्री जब जवाब देंगे, अभी तो यही समझ में आ रहा है कि हर एक दिन मुद्दा कोई ना कोई ऐसा जरूर उठेगा जिसकी आड़ में लोग कहेंगे कि हमारा मुद्दा कहां गया।
देखिए श्वेता जी, आलोक जी ने जो भी बातें कही, मैं समझता हूं पार्टी के प्रवक्ता के हैसियत से उन्हें अपने स्टैंड को जस्टिफाई करने के लिए कई तरह के तर्क ढूंढने पड़ते हैं, वो ढूंढेंगे। सवाल यह है कि अगर पचासवीं वर्षगांठ पर निंदा प्रस्ताव की बात अगर हम करते हैं, ये उन्हें पसंद नहीं है, तो मुझे लगता है उनकी पसंद या नापसंद हमारे लिए बहुत मायने नहीं रखती है। ये पूरे देश के लिए उस त्रासदी, उस विभीषिका को लेकर अच्छे शब्द तो नहीं निकल सकते। पहली बात, खुद Congress के अनेक नेताओं ने भी उसके लिए माफी मांगी और मैंने ये नहीं कहा, मैंने कहा संविधान एक पवित्र ग्रंथ है, भारतीय लोकतंत्र का सबसे पवित्रतम जो ग्रंथ हो सकता है वो भारत का संविधान है। लेकिन जब आप शपथ लेते हैं संवैधानिक प्रावधानों के अंतर्गत, तो फिर ऐसे संदेश देने की जो कोशिशें हैं उनका कोई औचित्य नहीं है। और वो भी जब पूरी तरह से एक परंपरागत जो कार्यक्रम है उसमें आपकी उपस्थिति है, तो मैंने बस इतनी बात कही है। संविधान ले जाने से मेरा कोई इतराज नहीं था। जहां तक संसद की कार्यवाही और विपक्ष और सत्ता पक्ष के बीच के समन्वय का सवाल है, निसंदेह देखिए ये इक्कीसवीं सदी का हिंदुस्तान है। सत्ता पक्ष के लिए भी ये चुनौतीपूर्ण दायित्व तो होगा और महामहिम राष्ट्रपति जी के अभिभाषण से जो आने वाले पांच वर्षों का जो रोड मैप है वो देश के सामने होगा।
मुझे ऐसा लगता है कि एक एक जो संसद का की कार्रवाई को लेकर के जितने बिल सभी आएंगे और उन पर आप जब अपने विचार रखेंगे, बहस थोड़ी ज्यादा बेहतर तरीके से कर पाएंगे, तो शायद वोट आपके पास कम भी हो सकते हैं, लेकिन आप एक प्रभावशाली विपक्ष हैं। जिम्मेदारी के साथ आप इस देश के भविष्य के निर्धारण में आप बेहतर भूमिका का निर्वहन करेंगे। अगर लगातार केवल विपक्ष का मतलब हंगामा और टकराव अगर है तो निसंदेह विपक्ष का जवाब सत्ता पक्ष वैसे ही देना चाहेगी, तो उससे कुछ हासिल नहीं होगा और इससे जनता का हित होगा, क्योंकि उसकी गाढ़ी कमाई से ही इन सत्रों का संचालन होता है। ये बेहद अहम है कि ये जो सामने में जो ये आने वाले जो पांच वर्ष हैं, आपको 2029 में बेहतर चेहरे के साथ अगर जाना है तो इन पांच वर्षों का सही इस्तेमाल आपके लिए भी करना उतना ही आवश्यक है।
alok sharma जी, आज जयराम रमेश जी ने भी जब इस पर अपनी टिप्पणी दी तो उन्होंने कहा कि इमरजेंसी के बाद इतने चुनाव हो गए हैं और उसमें अलग-अलग चुनावों के जरिए वो सारी चीजें सामने आ चुकी हैं कि जनता किस हिसाब से इसे देख रही है। अब उस हिसाब से देखिए तो इन चुनावों में बड़ा मुद्दा संविधान को बनाया गया, सीटें कम जरूर हुई लेकिन जनता का मैंडेट तो एनडीए की तरफ ही रहा। तो इस, इसका पर्याय उस हिसाब से क्या निकाला जाए कि अगर आज भी नेता इसी की बात कर रहे हैं कि संविधान को खतरा है और लोकतंत्र को खतरा है?
उसका सीधा सीधा कारण यह है कि यह हथियाई हुई सरकार है और इसमें बहुत सारे हथियाने में बहुत सारे हथियार थे और बहुत सारे किरदार थे। उसमें जांच एजेंसियां, ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स सब थे और मीडिया सबसे बड़ा हथियार था। इन सब हथियारों के आधार पर इलेक्शन कमीशन के द्वारा एक बिसात बिछाई गई और इलेक्शन कमीशन के बाद तमाम जो आ, मीडिया, BJP और एग्जिट पोल, ओपिनियन पोल एक नेक्सस बनाया गया। तो यह हथियाई हुई सरकार है, सरकार है लेकिन क्योंकि हम लोकतंत्र में विश्वास रखते हैं और इसमें कौन-कौन से किरदार थे वो मैंने बता दिया आपको। अब बात आती है कि पिछले लोकसभा में क्या-क्या हुआ। इन्हीं स्पीकर महोदय के टाइम पे सैकड़ों बार माइक या तो बंद किया गया या माइक को कम किया गया। तीन काले कानून बिना डिस्कशन के संसद से पास हो गए, स्पीकर महोदय ने नहीं कहा। नोटबंदी में लोग लाइनों में खड़े खड़े मर गए। आज जेडीयू के साथी को टैक्स पेयर्स के पैसे की चिंता है। ढाई महीने तक संसद नहीं चलने दी टू जी पर और फिर सारे बरी कर दिए। और उसको क्या कहेंगे आप? कौन माफी मांगेगा उसके लिए? शायद कोई नहीं मांगेगा। क्यों? क्योंकि माफी मांगने की परंपरा नहीं है। मैंने अभी मणिपुर के लिए कहा, आप कहते हैं कि साहब सबको मिलकर चलना चाहिए। मणिपुर पर स्टेटमेंट सुना था घमंडिया का, मैं घमंडिया शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं क्योंकि घमंडिया विपक्ष के लिए पूरे चुनाव में उपयोग किया गया। जिस देश के प्रधानमंत्री की सोच यह हो कि विपक्ष जो है वो घमंडिया है, विपक्ष जो है वो Congress मुक्त होना चाहिए, देश जो है वो अस्सी बीस और हिंदू मुसलमान और मुजरे और मंगलसूत्र पर चुनाव लड़कर आया हो, तो उससे क्या उम्मीद कर सकता है ये देश? वो देश को केवल विभाजन के रास्ते पर लेकर जाएगा, इससे आगे कहीं नहीं लेकर जाएगा। चाहे मणिपुर हो, चाहे लैंड एक्विजिशन बिल हो, चाहे नोटबंदी हो, तीन काले कानून हो, पेगासस हो, राफेल हो, इस संसद का क्या रवैया रहा पूरे देश ने देखा। डेढ़ डेढ़ सौ सांसदों को सस्पेंड करके आईपीसी के, के अंदर धाराओं में जो परिवर्तन किए गए। माननीय Rahul Gandhi जी का फैसला हाईकोर्ट का आता है, एक दिन ये स्पीकर महोदय नहीं रुक सकते हैं और बाकियों के लिए रुकते हैं। आप बात आती है कि स्पीकर महोदय के ऊपर तमाम तरह के जो 10 साल के आप रिकॉर्ड देखेंगे विधानसभाओं के, अरे भाई BJP ने कब Congress का डिप्टी स्पीकर कौन से राज्य में बना दिया?
ठीक है,
आपने तो एक दर्जन से ज्यादा सरकारें, जांच एजेंसियां और स्पीकर का दुरुपयोग करके गिराई है।
चलिए, आकलन विश्लेषण सब चलता रहेगा, लेकिन सैयद जफर इस्लाम जी, क्या सरकार लोगों को इस बात को लेकर आश्वस्त कर सकती है कि इस इस रुख के साथ और ये अभी जो शुरुआत हुई है इससे कुछ अलग होगा आगे का सफर?
क्या ये सच नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने पूरी तरह से महाराष्ट्र में आपको फटकार लगाई स्पीकर के ऊपर?
क्या इस बात को लेकर लोग आश्वस्त रह सकते हैं कि पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर अच्छे से संभाल लेंगे और सहमति जिसकी बात प्रधानमंत्री करते हैं कि बहुमत नहीं सहमत, उसकी जरूरत है, उससे चलेगा यहां पर कामकाज?
देखिए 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 श्वेता जी, आपने देखा है इतिहास Congress का, यूपीए का, खासकर कांग्रेस पार्टी ने जब अकेले सत्ता में रहती थी तो उन्होंने आर्टिकल 356 को कितने बार इन्वोक किया? लगभग 100 बार। सरकारें गिराने, कॉन्स्टिट्यूशन को धज्जियां उड़ाने का काम उन लोगों ने किया। चुनी हुई सरकार को गिराना, अगर कोई भी स्टैंड लेता हो, खिलाफ बोलता हो, तो उसको आप गिरा दीजिए। ये सब परंपरा जो है 2014 से पहले इन लोगों ने बहुत कर लिया। 2014 के बाद आप बताइए कभी भी हम आर्टिकल 356 को इन्वोक किया, किसी चुनी हुई सरकार को गिराया?
मतलब आप हमारी परंपराओं का पालन कर रहे हैं, क्या ये कह रहे हैं आप?
लोगों ने हमारे हमारे खिलाफ कितनी बातें की, कितने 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 सारे नहीं, कितने, एक मिनट बीच में मत
दूसरी चीज, S R Bommai case, S R Bommai
आलोक
बोलिए
case और एंटी डिफेक्शन लॉ के
जी, आलोक जी, आलोक
आलोक जी,
बाद, टेंथ शेड्यूल के
जी, आप बोल रहे थे, आपने बहुत
आप
बाद,
कड़े कड़े आरोप लगाए हैं, वो चुप रहे थे जी।
अभी आप आ, आ,
के बाद एक तरफा नहीं ना, गलत फैक्ट दिए उन्होंने।
देखिए आलोक जी, यही तो है, आपको दिखाया मैंने, यही आईना दिखाना चाहता हूं आपको कि आप सदन में भी यही कर रहे थे जो अभी करना चाह रहे हैं।
सौ सरकारें गिरा दी, बताइए कहां गिरा दी सौ सरकार? गलत गलत फैक्ट आएंगे और मैं फिर कहूंगा कि मीडिया का लैप्सेस, आप देखिए ना कि सौ सरकारें किसने गिरा दी, नहीं रोकी गई।
नहीं, आईना आईना आपको इसलिए दिखाना जरूरी था कि आपका ये कंस्ट्रक्टिव अप्रोच है नहीं। आप।